हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में 2021 में जितनी भी Military Exercise हुई हैं आज हम इस वीडियो में उनके बारे में डिस्कस करेंगे व उनसे realated फैक्ट के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्या है, भारत नाइट फ्रांस वायु सैनिक अभ्यास डेजर्ट नाइट 21। तो ये किसके किसके बीच में हुआ है? तो भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना एवं अंतरिक्ष सेना army de at air it space ने 20 से 24 जनवरी 2021 तक जोधपुर के वायुसेना स्टेशन पर आयोजित एक द्विपक्षीय वायु अभ्यास डेजर्ट नाइट 21 में हिस्सा लिया है, ठीक है ना। इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य था परस्पर व्यवहार को बढ़ाने के लिए विचारों एवं सर्वोत्त सर्वोत्तम प्रक्रियाओं का आदान प्रदान करना था, ठीक है ना। इस अभ्यास में दोनों ही देशों की वायुसेनाओं में राफेल विमान भी शामिल था और यह दो प्रमुख वायुसेनाओं के बीच बढ़ते हुए सहयोग का संकेत था, ठीक है ना। और क्या है इम्पोर्टेंट इसमें कि मौजूदा समय में डेजर्ट नाइट 21 अभ्यास के लिए फ्रांसीसी टुकड़ी एशिया में अपने स्काई रोस डिप्लॉयमेंट के हिस्से के रूप में तैनात है, ठीक है ना। और क्या है इम्पोर्टेंट इससे कि भारत और फ्रांस के बीच रक्षा सहयोग के हिस्से के रूप में भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी एवं अंतरिक्ष सेना ने मिलकर गरुड़ नाम का एक वायुसैनिक अभ्यास छह संस्करणों का आयोजन किया है। आखिरी गरुड़ अभ्यास जुलाई दो दो हज़ार उन्नीस में अभ्यास फ्रांस के मोंट द मार्सन एयरबेस में आयोजित किया गया था। तो दूसरा क्या है, दूसरा देखेंगे अभ्यास कवच, ठीक है ना। क्या है अभ्यास कवच? तो ये किनके किनके बीच में हुआ? तो जनवरी 2021 में देश के एकमात्र संयुक्त बल कमान अंडमान एवं निकोबार कमान एएनसी के तहत भारतीय सेना, भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना तीनों मतलब सेनाओं तटरक्षक के संसाधनों को मिलाकर एक वृहद संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच यानी एक्सरसाइज कवच का संचालन किया गया, ठीक है ना। अब इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है? तो इस अभ्यास में समुद्री निगरानी, संसाधनों के इस्तेमाल में तालमेल कायम करना, वायु एवं समुद्री हमलों, वायु रक्षा, पनडुब्बी तथा लैंडिंग संचलों के बीच समन्वय कायम करना शामिल था इस अभ्यास में, ठीक है ना। इसमें तीन तीनों सेनाओं के विभिन्न तकनीकी, इलेक्ट्रॉनिक्स एवं मानवीय इंटेलिजेंस सहित सतत संयुक्त इंटेलिजेंस निगरानी रखना व सैनिक सर्वेक्षण अभ्यास का संचालन किया गया था, ठीक है ना। और क्या है इंपॉर्टेंट फैक्ट इसमें, तीनों सेनाओं के अभ्यास का लक्ष्य क्या था? केवल संयुक्त युद्धक क्षमताओं को बेहतर बनाना था, ठीक है ना। और संचलन संबंधी तालमेल बढ़ाने की दिशा एवं मानक संचलन प्रक्रिया तैयार करना था इस अभ्यास का उद्देश्य, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है युद्ध अभ्यास 20, ठीक है ना। तो इसका क्या क्या, ए, क्या था, इसमें किन के किन के बीच में हुआ, तो 8 फरवरी 2021 को भारत अमेरिका संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास 20 राजस्थान में बीकानेर जिले के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में शुरू हुआ, ठीक है ना। और इसका उद्देश्य क्या था, तो इसका उद्देश्य वह इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे, ठीक है ना। तो यह वार्षिक द्विपक्षीय संयुक्त अभ्यास का 16वां संस्करण है। यह अभ्यास 21 फरवरी तक जारी रहेगा, ठीक है ना। दोनों सेनाओं सेनाएं इस अभ्यास के दौरान अपनी युद्ध संबंधी तकनीकी कौशल और अनुभवों को एक दूसरे के साथ साझा करेंगी, ठीक है ना। और क्या है नेक्स्ट, नेक्स्ट है मतलब संयुक्त अभ्यास का पिछला संस्करण जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के सिएटल में आयोजित किया गया था, ये पिछला अभ्यास है, ठीक है ना। दोनों सेनाओं के बीच युद्ध अभ्यास को 2004 में शुरू किया गया था, ठीक है ना। कब शुरू किया गया था, 2004 में। ये यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है दस्तलिक सेकंड, ये किन के किन के बीच में हुआ, तो भारत और उज्बेकिस्तान संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास दस्तलिक सेकंड का 10 मार्च 2021 को उत्तराखंड के विदेशी प्रशिक्षण केंद्र चौबटिया रानीखेत में शुरू हो गया है। यह अभ्यास 19 मार्च 2021 तक चला था, ठीक है ना। और इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य था संयुक्त राष्ट्र संघ के नियमों के अंतर्गत पर्वतीय, ग्रामीण, शहरी क्षेत्रों में आतंकवादी विरोधी अभियान चलाने के अपने क्षेत्र में अपने अपने कौशल व अनुभव को साझा करना था, ठीक है ना। इसका उद्देश्य था। इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या क्या है, तो इसमें यह है कि यह दोनों देशों की सेनाओं की वार्षिक द्विपक्षीय संयुक्त सैन्य अभ्यास की प्रक्रिया का दूसरा संस्करण है, ठीक है ना। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि यह कौन सा संस्करण है, तो दूसरा संस्करण है। अभ्यास का पहला संस्करण जो है 2019 में उज-, उज्बेकिस्तान में आयोजित किया गया था। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि पहला संस्करण कहाँ हुआ, तो 2019 में उज्बेकिस्तान में आयोजित किया गया, ठीक है ना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्या है कि सेना की 13 कुमाऊं रेजिमेंट, जिसे चीन के साथ उन्नीस सौ बासठ में युद्ध में अपनी वीरतापूर्ण कार्रवाई के लिए रेजांग ला बटालियन भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, रेजांग ला बटालियन कहा जाता है, को कंपनी स्तर के आतंकवाद विरोधी अभियान के लिए भारतीय पक्ष से नामित किया गया था। कौन से पक्ष से नामित किया गया था, तो भारतीय पक्ष से, ठीक है ना। क्वेश्चन कहीं से भी बन सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है पांचवा I N S Shardul, ठीक है ना। ये किन के किन के बीच में होता, तो भारतीय नौसेना में पहले प्रशिक्षण स्क्वाड्रन के एक जहाज I N S Shardul ने 22 मार्च 2021 को मॉरिशस के राष्ट्रीय दिवस पर आयोजित समारोह में हिस्सा लिया था। ये I N S Shardul है, ठीक है ना। इसका जो इम्पोर्टेंट क्या फैक्ट है, इसमें पूर्ण रूप से स्वदेशी I N S Shardul को Garden Reach Ship Builders and Engineers Kolkata में निर्मित किया गया था। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि I N S Shardul को कहाँ निर्मित किया गया था? तो कोलकाता में, कोलकाता में। इसे 2007 में भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। इसे कब शामिल किया गया था? तो कब? 2007 में शामिल किया गया था, ठीक है ना। एक एक चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। और नेक्स्ट क्या है? I N S Shardul भारतीय नौसेना का युद्धक पोत है जो युद्धक टैंक सैनिकों और एक साथ कई हेलीकॉप्टर में ले जाने में सक्षम है, कई हेलीकॉप्टर को ले जाने में सक्षम है, ठीक है ना। I N S Shardul ने मार्च 2020 में मेडागास्कर में 600 टन खाद्य सामग्री पहुंचाने के साथ कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान विभिन्न देशों में फंसे प्रवासी भारतीयों को सुरक्षित स्वदेश लाने के लिए जून 2020 में चलाए गए ऑपरेशन समुद्र सेतु में भी हिस्सा लिया था। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि ऑपरेशन समुद्र सेतु में किस जहाज को शामिल किया गया था? तो I N S Shardul को, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है अपना छठवां है वरुण 2021 अभ्यास, ठीक है ना। तो ये किन के किन के बीच में हुआ? तो भारत और फ्रांस की नौसेनाओं का द्विपक्षीय अभ्यास वरुण 2021 का 19वां संस्करण 25 अप्रैल से 27 अप्रैल 2021 तक अरब सागर में आयोजित किया गया था। यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि जो वरुण 2021 हुआ वह कौन से नंबर का संस्करण था? तो 19वां संस्करण था जो 25 अप्रैल को से लेकर 27 अप्रैल तक 2021 तक अरब सागर में आयोजित किया गया। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है? तो इसके हैं भारतीय नौसेना की ओर से guide guided missile stealth destroyer I N S Kolkata, I N S Tarkash और I N S तलवार और चेतक इंटीग्रल हेलीकॉप्टरों के साथ एक कलवरी श्रेणी की पनडुब्बी और पी एट आई लंबे दूरी का समुद्री टोही विमान इस अभ्यास में शामिल हुए थे। ये, ये है कि ये इस अभ्यास में कौन-कौन से शामिल हुए थे उनके बारे में, ठीक है ना। वरुण 2021 दोनों देशों के बीच बढ़ती सौ सौजन्यता पर प्रकाश डालता है। इसका ये मेन इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ठीक है ना। और साथ ही दोनों सेनाओं के बीच दोस्ताना तालमेल, समन्वय और अंतर संचारशीलता के समृद्ध स्तर पर वृद्धि को भी दर्शाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट अपन क्या है, सातवां है, सातवां अभ्यास ऑपरेशन है फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन, ठीक है ना। अमेरिकी नौसेना ने अप्रैल 2021 में लक्षद्वीप के पास हिंद महासागर क्षेत्र में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन ऑपरेशन का आयोजन किया था, ठीक है ना। इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या बनते हैं, तो ये बनेंगे, इस ऑपरेशन के दौरान अमेरिका युद्धपोत guided missile destroyer U S U S S John Paul Jones ने भारत की आज्ञा के बिना भारत के विशेष आर्थिक क्षेत्र पर प्रवेश किया, ठीक है ना।
अब क्या है, देश की विशेष आर्थिक क्षेत्र का उपयोग करने से जहाज़ों को नहीं रोक सका U N C L S O के अनुसार। हालांकि भारतीय कानून के अनुसार किसी भी विदेशी सेना को भारत के विशेष आर्थिक क्षेत्र किसी की गतिविधियों संचालन करने के लिए पहले सूचित करना चाहिए था, जो कि ये ने नहीं किया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है अमेरिका नौसेना के यह freedom of the navigation operation अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के हिसाब से समुद्र में अधिकार, आज़ादी और कानूनी तरीके से इस्तेमाल पर जोर देने के लिए किया गया था, ठीक है ना। ये इसका उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था कि समुद्र में अधिकार, आज़ादी और कानूनी तरीके से इस्तेमाल पर जोर देने के लिए किया गया था, ठीक है ना। भारत <coughs> भारत U N C L O S की हस्ताक्षरकर्ता, जबकि अमेरिका ने इस संधि पर हस्ताक्षर नहीं किए थे, ठीक है ना, नहीं किए थे। आठवां क्या है, सैन्य अभ्यास खंजर, ठीक है ना। ये क्या है, सैन्य अभ्यास खंजर, इंपॉर्टेंट है सैन्य अभ्यास खंजर। भारत और किर्गिस्तान के विशेष बलों 16 अप्रैल से 2021 को आतंकवाद विरोधी गतिविधियों पर केंद्रित सैन्य अभ्यास की शुरुआत की। खंजर नामक यह सैन्य अभ्यास किर्गिस्तान की राजधानी बिस-, बिश्केक में हुआ। कहाँ हुआ? बिश्केक में, बिश्केक में कि-, किर्गिस्तान की राजधानी है बिश्केक, ठीक है ना। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है कि 2011 में पहली बार शुरू किए गए दो सप्ताह का संचालित इस विशेष अभ्यास में उच्च ऊंचाई वाले युद्ध क्षेत्र, आतंकवाद निरोधक अभ्यास, अ, अभ्यासों पर ध्यान केंद्रित किया, ठीक है ना। यह, अ, भारत और किर्गिस्तान के संयुक्त विशेष बलों के बीच आयोजित होने वाली खंजर सैन्य अभ्यास का आठवां संस्करण था। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है कि यह कौन सा संस्करण था, ठीक है ना। तो खंजर जो था आठवां संस्करण था 2021 का, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट नौवां है वज्र प्रहार 2021, ठीक है ना, वज्र प्रहार 2021। तो यह क्या है, मार्च 2021 में भा कब हुआ था, मार्च 2021 में भारत अमेरिका संयुक्त विशेष बलों के अभ्यास का ग्यारहवां संस्करण क्या था, ग्यारहवां संस्करण वज्र प्रहार 2021 में हिमाचल प्रदेश के वकलोह में स्थित विशेष बल प्रशिक्षण स्कूल में आयोजित किया गया था। कौन सा संस्करण था, पहले तो ये क्वेश्चन बन सकता है, ग्यारहवां संस्करण था, कहाँ हुआ था, हिमाचल प्रदेश के बकलोह में, ठीक है ना। अब इससे इंपॉर्टेंट क्या है फैक्ट कि वज्र प्रहार अभ्यास का उद्देश्य क्या था, तो संयुक्त मिशन योजना और परिलाचन, परिचालन रणनीति जैसे क्षेत्रों में सर्वोत्तम प्रथाओं और अनुभवों को साझा करना। इस अभ्यास का उद्देश्य दोनों देशों के विशेष बलों के बीच अंतर संक्रिय, संक्रियता में सुधार करना भी था, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है दसवां ऑपरेशन समुद्र सेतु, ठीक है ना। तो ऑपरेशन समुद्र से, सेतु ये भारतीय नौसेना के ऑक्सीजन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए चलाए जा रहे राष्ट्रीय मिशन को आगे बढ़ाते हुए 1 मई 2021 को ऑपरेशन समुद्र सेतु लॉन्च किया गया था। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है कि ऑपरेशन समुद्र सेतु सेकेंड के हिस्से के रूप में सात भारतीय नौसेना जहाज़ों I N S Kolkata, I N S Kochi, I N S Talwar, ये सब जो इनके बारे में है कि तो इन्होंने हिस्सा लिया था, ठीक है ना। विभिन्न देशों तरल चिकित्सा ऑक्सीजन युक्त कार्डियोलॉजिक्स संबंधित चिकित्सक उपकरण को पोत लादेन के रूप में तैनात किया गया था। इसकी PDF मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से भी आप अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नौसेना द्वारा ऑपरेशन समुद्र सेतु पिछले वर्ष आरंभ किया गया था और कोविड नाइन्टीन के प्रकोप के बीच पड़ोसी देशों में फंसे लगभग चार हज़ार भारतीय नागरिकों को सफलतापूर्वक भारत वापस लाया गया था इस ऑपरेशन समुद्र सेतु से, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है पॉसेज अभ्यास। ये क्या है, पॉसेज अभ्यास, ठीक है ना। भारतीय नौसेना और वायुसेना ने तेईस से चौबीस जून 2021 को युद्ध पोतों और विमानों से जुड़े एक बड़े अभ्यास में हिंद महासागर क्षेत्र में गुजरने के दौरान भारतीय नौसेना कैरियर स्ट्राइक ग्रुप रो, रोनाल्ड रीगर के साथ एक पासेज अभ्यास में हिस्सा लिया था, ठीक है ना। इसका उद्देश्य क्या था, इसका उद्देश्य था समुद्री अभियानों में व्यापक रूप से एकीकृत और समन्वय करने की क्षमता का प्रदर्शन करके द्विपक्षीय संबंधों और सहयोग को मजबूत करना था। और इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट ये लिखे हैं, इसके आप इसको मैं नहीं बताऊंगा, इसको आप इसकी PDF मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से पढ़ लीजिएगा। जो इंपॉर्टेंट है मैं वो, वो बताए दे रहा, ठीक है ना। ऑपरेशन संकल्प, ठीक है ना। ऑपरेशन संकल्प क्या है, तो ये चौदह जुलाई 2021 को एक आधिकारिक बयान के अनुसार भारतीय नौसेना ऑपरेशन संकल्प ने खाड़ी क्षेत्र के प्रतिदिन औसतन सोलह भारतीय ध्वजक धारक व्यापारिक जहाज़ों को सुरक्षित आवा आवाजाही प्रदान की है, ठीक है ना। इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, तो ईरान और अमेरिका के बीच बढ़ते तनाव के बीच ओमान की खाड़ी में दो तेल टैंकर जहाज़ों में विस्फोटक के बाद जून 2019 में ऑपरेशन संकल्प शुरू किया गया, ठीक है ना। तब से एक भारतीय नौसेना के जहाज को एक हेलीकॉप्टर के साथ जून 2019 में उत्तर पश्चिम अरब सागर, ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी लगातार तैनात किया गया, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, भारतीय अपनी तेल की मांग लगभग पचासी परसेंट के लिए आयात पर निर्भर है। ये इंपॉर्टेंट है, कितने परसेंट पर निर्भर है ये याद रखना है, ठीक है ना। दो हज़ार उन्नीस बीस में लगभग छियासठ बिलियन डॉलर मूल्य के भारत के तेल आयात का लगभग बासठ परसेंट खाड़ी क्षेत्र से होकर आया था, ठीक है ना। उसी वर्ष खाड़ी क्षेत्र के भारत का निर्यात और आयात क्रमशः लगभग इक्यावन अरब डॉलर और एक सौ आठ पॉइंट टू अरब डॉलर रहा है। ये भारत के कुल आयात का एट पॉइंट वन और इलेवन पॉइंट फोर परसेंट रहा है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है कोणांग अभ्यास 2021, ठीक है ना। तो 16 अगस्त 2021 को I N S तर, तबर और H M S Westminster के बीच कोणार्क अभ्यास 2021 इंग्लिश चैनल में आयोजित किया गया था, ठीक है ना। इस नौसेना नौसैन्य अभ्यास में दोनों पोतों के सभी हेलीकॉप्टरों को फॉल्कॉन इलेक्ट्रिक वॉरफेयर विमानों में हिस्सा लिया था, ठीक है ना। इस दौरान समन्वित पनडुब्बी रोधी कार्य प्रणाली, गोलीबार अभ्यास, संयुक्त पनडुब्बी मानचित्र संकलन, युद्ध विन्यास कौशल और समुद्र में पुनः पूर्ति सहित कई प्रकार के युद्ध अभ्यास आयोजित किए गए थे, ठीक है ना। ये अपने हिसाब से आप पढ़ सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है कि भारतीय नौसेना यूनाइटेड किंगडम रॉयल देवी रॉयल नेवी के साथ कोणार्क नामक एक वार्षिक द्विपक्षीय अभ्यास करती है। इस द्विपक्षीय अभ्यास की शुरुआत कब हुई थी? 2004 में। ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, इसको आपको याद रखना है। ने, नेक्स्ट क्या है, चौ चौदहवा में चौदहवा है काजित ट्वेंटी वन, ठीक है ना। सैन्य कूटनीति के हिस्से के रूप में कजाकिस्तान के साथ बढ़ते रणनीतिक संबंधों को मजबूत करने के लिए भारत और कजाकिस्तान संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास का पांचवा संस्करण काजित ट्वेंटी वन तीस अगस्त से 11 सितंबर 2021 तक प्रशिक्षण नोड आयसा बीबी कजाकिस्तान में आयोजित किया गया था। ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर रख सकते हैं और इसकी मैंने PDF डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, ठीक है ना। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, तो यह अभ्यास दोनों सेनाओं के बीच एक संयुक्त प्रशिक्षण है जो भारत और कजाकिस्तान के बीच दो द्विपक्षीय संबंधों को बढ़ावा देगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, भारतीय सेना की टुकड़ी का प्रतिनिधित्व बिहार रेजिमेंट का एक बटालियन द्वारा किया जाएगा, जबकि कजाकिस्तान सेना का प्रतिनिधित्व एक कंपनी समूह द्वारा किया जाएगा। नेक्स्ट क्या है, ठीक है ना, यह यह अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के सशस्त्र बलों को संयुक्त राष्ट्र के अधिदेश के तहत पर्वतीय ग्रामीण परिदृश्य विरोध विद्रोह रोधी आतंकवादी निरोधी अभियान के लिए प्रशिक्षित करेगा। अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के सशस्त्र बलों के बीच आपसी विश्वास अंतर संचार को मजबूत करेगा और सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करने में सक्षम करेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है पंद्रहवा अभ्यास इंद्र 2021, ठीक है ना, ये इंपॉर्टेंट है, इनके सारे फैक्ट आपको याद रखना पड़ेगा। भारत और रसिया के बीच बारहवां संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2021 1 से 13 अगस्त 2021 तक दक्षिणी रूस वोल्गोग्राड क्षेत्र में आयोजित किया गया था। ये इन अभ्यास इंपॉर्टेंट है, इनके सारे फैक्ट ही आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। ये कहाँ हुआ, किसके बीच में हुआ, कौन सा संस्करण था, ठीक है ना। यह सैन्य अभ्यास दोनों देशों के सशस्त्र बलों के बीच सहयोग को मजबूत करने के उद्देश्य से किया गया था। उद्देश्य भी इसका पूछ सकता है। इस अभ्यास में दोनों देशों के लगभग 250 सैन्यकर्मी शामिल हुए थे, ठीक है ना। दोनों देशों की सेनाओं के अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी समूहों के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई संबंधी संयुक्त राष्ट्र फैसले के अनुपालन आतंक विरोधी अभ्यास किया गया था, ठीक है ना।
ये आप पढ़ सकते हैं। दोनों देशों के बीच पिछला संयुक्त त्रिसेवा अभ्यास 10 से 10 से 19 दिसंबर 2019 को हुआ, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है सोलहवां अल मोहद अल हिंदी 2021, ठीक है ना। तो यह अगस्त 2021 में भारत और सऊदी अरब के बीच पहला संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है। अब ये पहला है इसलिए ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना, इसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। पहला संयुक्त सैनिक अभ्यास अल मोहद अल हिंदी 2021 आयोजित किया गया। भारत के निर्देशित मिसाइल विध्वंसक I N S Kochi ने सऊदी अरब के अल जुबैल बंदरगाह में इस अभ्यास में हिस्सा लिया, ठीक है ना। ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अल मोहद अल हिंदी 2021 अभ्यास हार्बर चरण के 9 अगस्त 2021 को शुरू किया गया, जबकि 11 अगस्त समुद्र को ग्यारह ग्यारह अगस्त से समुद्र आधारित अभ्यास शुरू हुआ था, ठीक है ना। अन्य अभ्यास क्या है इसके? तो I N S Kochi ने अगस्त 2021 में अबू धाबी तट पर भारत संयुक्त अरब अमीरात नौसेना एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास जायद तलवार में भी हिस्सा लिया था। I N S Kochi या कोलकाता, इसको आप पढ़ सकते हैं, इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी आप इसकी PDF मैंने दे दी है तो उसमें आप पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। सत्रहवां क्या है? अभ्यास पीसफुल मिशन 2021, ठीक है ना। सेना और वायुसेना के 200 कर्मियों ने एक संयुक्त बल रूस में अभ्यास पीसफुल मिशन 2021 में हिस्सा लिया। अभ्यास का उद्देश्य क्या था? तो संघाई आपको ये कब हुआ, ठीक है ना, इसके कौन सा संस्करण है और किन के किन के बीच हुआ और इसका उद्देश्य क्या है, ये तीन चीज़ें और तीन चार चीज़ें हैं आपको जो याद रखनी है, ठीक है ना, बाकी चीज़ें नहीं है इंपॉर्टेंट। संघाई सहयोग संगठन अन्य देशों के बीच घनिष्ठ संबंधों को बढ़ावा देना और बहुराष्ट्रीय सैन्य टुकड़ियों के कमान संभालने के लिए सैन्य कर्मियों को क्षमता को बढ़ाना इसका उद्देश्य। इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हैं, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको याद रखने की ज़रूरत है, जैसे कि यह अभ्यास संघाई संगठन एस सी ओ के सदस्य के बीच 13 से 25 दिसंबर 2021 तक दक्षिण पश्चिम रूस के ओरेनबर्ग क्षेत्र में आयोजित किया गया था, जिसमें पाकिस्तान और चीन भी शामिल थे, ठीक है ना। अभ्यास पीसफुल मिशन के छठे संस्करण की मेजबानी रूस द्वारा की गई थी, ठीक है ना। अभ्यास एस सी ओ देशों के सशस्त्र बलों के बहुराष्ट्रीय संयुक्त वातावरण में शहरी परिदृश्य के आतंकवाद विरोधी अभियानों को प्रशिक्षित करने का अवसर भी प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्या है? अठारहवां है नेक्स्ट, अभ्यास समुद्र शक्ति, ठीक है ना, अभ्यास समुद्र शक्ति। तो भारतीय नौसेना और इंडोनेशिया की नौसेना 20 से 22 सितंबर 2021 तक सुंडा जल डमरू मंडल के मध्य इलाके में समुद्र शक्ति में हिस्सा लिया। इसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य दोनों सेनाओं के बीच समुद्री संचलन को आपस आपसी समझ और अंतर संचलन को बढ़ाना और द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करना था, ठीक है ना। इससे इंपॉर्टेंट क्या बन सकते हैं? तो भारतीय नौसेना के जहाज शिवालिक और कदमत ने इस द्विपक्षीय अभ्यास समुद्र शक्ति के तीसरे संस्करण में हिस्सा लिया था, ठीक है ना। भारत की एक्ट ईस्ट नीति के अनुसार अनुसरण में अभ्यास समुद्र शक्ति की कल्पना 2018 में द्विपक्षीय भारत इंडोनेशिया अभ्यास के रूप में की थी। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है उन्नीसवां समुद्री अभ्यास जिनमेक्स 21, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसके भी सारे क्वेश्चन आपको याद रखना है, सारे फैक्ट। भारतीय नौसेना यानी इंडियन नेवी और Japan maritime self defence force के बीच जापान भारत जापान द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिमेक्स 21 का पांचवा संस्करण 6 से 8 अक्टूबर 2021 तक अरब सागर में आयोजित किया गया, ठीक है ना। देख लो सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है कि किन के किन के बीच हुआ, कहाँ आयोजित किया गया, कब से कब हुआ, ठीक है ना। इसका उद्देश्य क्या था? तो जिमेक्स 21 का उद्देश्य था समुद्री अभियानों के समस्त आयामों के अनेक उन्नत अभ्यासों के संचलन के माध्यम से अभियानगत प्रक्रियाओं को सामान्य समझ आ, समझ विकसित करना और अंतर संचलन क्षमता को बढ़ाना, ठीक है ना। और इम्पोर्टेंट क्या फैक्ट बन सकते हैं कि जी जिमेक्स का पिछला संस्करण जो है सितंबर 2020 के उत्तरी अरब सागर में आयोजित किया गया था, ठीक है ना। समुद्री सुरक्षा सहयोग के विशेष ध्यान के ध्यान देने से उद्देश्य से जनवरी 2012 में जिमेक्स श्रृंखला का अभ्यास शुरू किया गया था, ये भी इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट क्या है? बीसवां है अभ्यास मित्र अभ्यास मित्र शक्ति, ये भी इम्पोर्टेंट है। कुछ कुछ अभ्यास है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनके सारे फैक्ट आपको याद करने की ज़रूरत है, ठीक है ना। तो ये क्या है, भारत और श्रीलंका ने 4 अक्टूबर 2021 को श्रीलंका के पूर्वी जिले अम्पारा के कंपेयर ट्रेनिंग स्कूल में 12 दिवसीय सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति शुरू किया था। इसका उद्देश्य क्या था? तो दोनों देशों की सेनाओं के बीच घनिष्ठ संबंधों को बढ़ावा देना और अंतर संचलन को बढ़ावा देना, आतंकवादी विरोधी अभियानों को सर्वोत्तम प्रथाओं को साझा करना था, ठीक है ना। मित्र शक्ति अभ्यास का आठवां संस्करण 4 से 15 अक्टूबर को आयोजित किया जा रहा है। कर्नल प्रकाश की कुमार की अध्यक्षता में इन्फेंट्री बटालियन ग्रुप भारतीय सेना 120 जवानों की एक टुकड़ी इस अभ्यास में हिस्सा ले रही है, ठीक है ना।
अभ्यास मित्र शक्ति का मित्र शक्ति का सातवां संस्करण दिसंबर 2019 के पुणे के औंध सैन्य स्टेशन में स्थित विदेशी प्रशिक्षण नोड में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट क्या है, 21 है अभ्यास सूर्य किरण, ठीक है ना। अभ्यास सूर्य किरण ये भी इंपॉर्टेंट है, जो भारत और नेपाल के बीच हुआ है। अभी पढ़ेंगे आप। ये पंद्रहवां भारत नेपाल संयुक्त बटालियन स्तर सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास सूर्य किरण 20 सितंबर से 3 अक्टूबर 2021 तक पिथौरागढ़ के उत्तराखंड में संपन्न हुआ था, ठीक है ना। पंद्रहवां संस्करण था, कब? पिथौरागढ़ के उत्तराखंड में हुआ था, भारत और नेपाल के बीच हुआ था सूर्य किरण, ठीक है ना। अभ्यास के दौरान भारतीय सेना और नेपाली सेना की एक एक इन्फेंट्री बटालियन ने अंतर संचालन विकसित कर करने और आतंकवाद विरोधी अभियानों को और आपदा राहत कार्यों के अपने अनुभवों को साझा करने के लिए एक साथ प्रशिक्षण लिया था, ठीक है ना। संयुक्त अभ्यास भारतीय पक्ष का प्रतिनिधित्व छठवीं गढ़वाल रेजिमेंट में किया था, जबकि नेपाली पक्ष का प्रति, प्रतिनिधित्व नेपाली सेना के रिपुदमन बटालियन ने किया था। अभ्यास सूर्य किरण का अंतिम संस्करण 2019 नेपाल में आयोजित किया गया था, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, बाईसवां है अभ्यास अजय वारियर, ठीक है ना। अभ्यास अजय वारियर ये भी थोड़ा इंपॉर्टेंट है। ये भारत और यूके के बीच, या यूके यानी यूनाइटेड किंगडम, ठीक है ना, के संयुक्त कंपनी स्तर के सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास अजय वारियर का छठवां संस्करण उत्तराखंड के चौबटिया में 7 अक्टूबर 2021 को शुरू हुआ। इसका समापन 20 अक्टूबर 2021 को होगा, ठीक है ना। इस अभ्यास को मित्र विदेशी राष्ट्रों के अंतर संचालन संचालनता विशेषज्ञता साझा करने की पहल से किया गया था, ठीक है ना। प्रशिक्षण के अंतर्गत दोनों देशों की सेना के संयुक्त सैन्य अभियान अभियानों को अंजाम देने के लिए एक दूसरे के हथियारों, उपकरणों, रणनीति, तकनीकों, प्रक्रियाओं से परिचित होगी। इस वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बताते जा रहा हूँ। बाकी की मैंने PDF डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, तेईसवां है युद्ध अभ्यास 2021, जो भारत और अमेरिका के बीच जारी रक्षा सहयोग के अंतर्गत सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास 2021 15 से 29 अक्टूबर 2021 तक संयुक्त बेस एल्फ एल्फेमडॉर्म रिचर्ड्स अलास्का यूएस में आयोजित किया गया था। मेन है अलास्का में आयोजित किया गया था, ठीक है ना। उद्देश्य क्या है, दोनों सेनाओं के बीच समझ, सहयोग, अंतर संचलन को बढ़ाना एवं सामरिक स्तर के अभ्यासों को साझा करना, एक दूसरे के अभ्यास की सर्वश्रेष्ठ परिपाटियां सीखना, ठीक है ना। यह संयुक्त अभ्यास सात सत्रहवां संस्करण था। अभ्यास दोनों देशों के बीच बारी बारी से आयोजित किया गया था, ठीक है ना। भारत की ओर से सेना सात मद्रास इन्फेंट्री बटालियन के अभ्यास में हिस्सा लिया। इस अभ्यास का पिछला संस्करण फरवरी 2021 के राजस्थान के बीकानेर में महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में आयोजित किया गया था, ठीक है।
नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है चौबीसवां है सिटमैक्स ट्वेंटी वन, ठीक है ना। तो ये भारत, सिंगापुर और थाईलैंड की नौसेना 15 से 16 नवंबर 2021 को अंडमान सागर में त्रिपक्षीय समुद्री अभ्यास सिन सिटमैक्स 21 के तीसरे संस्करण में भाग लिया था, ठीक है ना। भारतीय नौसेना के जहाज I N S करमुक ने इस अभ्यास में हिस्सा लिया, जो कि एक स्वदेश निर्मित मिसाइल कॉर्वेट है। भारतीय नौसेना सिंगापुर गणराज्य की नौसेना और रॉयल थाई नौसेना के बीच आपसी अंतर संचलन को बढ़ाने और सर्वोत्तम प्रथाओं को अपनाने के उद्देश्य से 2019 में सिम सिटमेक्स प्रतिवर्ष आयोजित किया जा रहा है। दो दिनों की समुद्री अभ्यास में तीनों सेनाओं अनेक प्रकार के युद्धाभ्यास और सतही युद्धाभ्यास सहित विभिन्न सामरिक अभ्यासों में शामिल हुई है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, पच्चीसवां है अभ्यास शक्ति 2021, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना, जो भारत और फ्रांस के बीच में हुआ, अभी देखेंगे। भारत और फ्रांस की संयुक्त सैन्य अभ्यास शक्ति 2021 का छठा संस्करण 15 से 26 नवंबर तक फ्रांस के फ्रेजस में आयोजित किया जा रहा है। गोरखा राइफल्स इन्फेंट्री बटालियन एक प्लांटून और द्विपक्षीय अभ्यास में भारतीय सेना का प्रतिनिधित्व कर रही है। अभ्यास शक्ति संयुक्त राष्ट्र के अर्धशहरी इलाकों की पृष्ठभूमि आतंकवादी विरोधी अभियानों को ध्यान केंद्रित करना, जिसका उद्देश्य दोनों सेनाओं के बीच सैन्य अंतर संचलन को बढ़ावा देना था, ठीक है ना। फ्रांस भारत के साथ तीन द्विवार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास करता है। भारत वायुसेना के साथ अभ्यास गरुड़, भारतीय नौसेना के साथ वरुण और भारतीय सेना के साथ शक्ति, ये तीनों आपको इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि भारतीय वायुसेना के साथ गरुड़ जिसका नाम है, भारतीय नौसेना के साथ वरुण और भारतीय सेना के साथ शक्ति, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखना है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, ट्वेंटी सिक्स है अभ्यास प्रस्थान, ठीक है ना, अभ्यास प्रस्थान। तो ये पश्चिमी नौसेना कमान के मुख्यालय के तत्वाधान में 16 नवंबर 2021 को मुंबई से दूर अपर तटीय विकास क्षेत्र प्रस्थान कोड के नाम से अपत अपतटीय सुरक्षा अभ्यास में आयोजित किया गया था। हर छः महीने में आयोजित होने वाला यह अभ्यास अपतटीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। इसका उद्देश्य क्या था, तो अपतटीय विकास क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार की आकस्मिक घटनाओं एवं एसओपी कार्रवाई को बेहतर करना करने में भारतीय नौसेना, भारतीय वायुसेना, तटरक्षक बल, ओएनजीसी, पोर्ट ट्रस्ट, सीमा शुल्क, राज्य मत्स्य मत्स्य पालन विभाग, समुद्री सेना सहित समुद्री हितकारों के प्रयासों का एकीकृत करना था, ठीक है ना।
और सत्ताईसवां क्या है? दक्षिण शक्ति अभ्यास, ये क्या है? थल सेना के प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने जैसलमेर के आयोजित सैन्य अभ्यास दक्षिण शक्ति का अवलोकन किया, जिसमें थल सेना और वायुसेना ने भाग लिया। यह अभ्यास 20 से 26 नवंबर 2021 को जैसलमेर के रेगिस्तान में संपन्न हुआ, ठीक है ना। इस अभ्यास का उद्देश्य क्या था? तो सशस्त्र बलों, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता के बीच सर्वोत्तम सर, समन्वय स्थापित करना था। इस अभ्यास को नौसेना, वायुसेना, तटरक्षक, बीएसएफ के साथ स्थानीय प्रशासन और पुलिस भी में शामिल किए गए थे। इस दौरान को खुफिया ऑपरेशन के भी किए गए। नेक्स्ट क्या है? अट्ठाईसवां है त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास दोस्ती, ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। तो भारतीय भार मालदीव, भारत और श्रीलंका के द्विवार्षिक त्रिपक्षीय तटरक्षक अभ्यास दोस्ती का पंद्रहवां संस्करण 20 से 24 नवंबर 2021 के मालदीव में संपन्न हुआ। भारत, मालदीव और श्रीलंका के तटरक्षकों को अंतर संचालितता बढ़ाने के लिए पाँच वर्षीय सैन्य अभ्यास किया गया, ठीक है ना। भारत, मालदीव, श्रीलंका त्रिपक्षीय अभ्यास दोस्ती का उद्देश्य दोस्ती को और मजबूत करना, आपसी परिचालन क्षमता को बढ़ाना था, ठीक है ना। अभ्यास दोस्ती उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय और मालदीव तटरक्षकों के बल बीच शुरू की गई थी। श्रीलंका की पहली बार 2012 में इस अभ्यास में शामिल हुआ था, ठीक है ना। उनतीसवां क्या है? एक्यूवेरिन अभ्यास, ठीक है ना। ये भारत और मालदीव के बीच सैन्य अभ्यास एक्यूवेरिन का ग्यारहवां संस्करण 6 से उन्नीस दिसंबर 2021 तक मालवी मालदीव के कठरू कढ़धू द्वीप में आयोजित किया गया था। यह अभ्यास दोनों देशों के सशस्त्र बलों के बीच जमीन और समुद्री दोनों पर अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद के खतरों को समझने, आतंकवाद और आतंक विरोधी अभियानों को संचालन करने के लिए सर्वोत्तम सैन्य कार्यप्रणाली और अनुभवों को साझा करने के मामले में तालमेल और अंतर संचलन को बढ़ाएगा, ठीक है ना। मालदीवियन भाषा में एक्यूवेरिन का अर्थ दोस्त होता है, ठीक है ना। एक्यूवेरिन का अर्थ क्या होता है? दोस्त ही होता है। यह अभ्यास 2009 में भारत और मालदीव के बीच बारी बारी से आयोजित किया जा रहा था, ठीक है ना। नेक्स्ट, ठीक है, या यहाँ से जितने भी इंपॉर्टेंट युद्धाभ्यास थे हमने इस वीडियो में देखे हैं, ठीक है ना। युद्धाभ्यास में आपको क्या क्या चीज़ याद रखने की ज़रूरत है मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। किन के किन के बीच हुआ ये आप किन के किन के बीच हुआ ये याद रखना है, कौन सा संस्करण है, ठीक है ना, कौन सा संस्करण याद रखना है, और इनके कुछ कुछ आ, कुछ जो मैंने वीडियो में बताए हैं कि उनके सन भी आप याद रखना कि ये कब से कब तक आयोजित किए गए और इसका उद्देश्य क्या था, ठीक है ना। उद्देश्य लगभग सभी के सेम ही है, लेकिन आप एक दो याद रख लेंगे तो परीक्षा में इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। और अगर आप इस वीडियो की PDF चाहते हैं तो आ, हमारे Telegram group critical study वह मैंने इस PDF की जो आ, लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से भी जा, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप इस पेज पर, अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियो हैं आप आपसे चूके नहीं, मतलब आप उस वीडियो को देख सकें। धन्यवाद।